अमुमन जब आप घर पे पेड़ पौधे लगाते हैं या सबजिया लगाते हैं तो औरगेनिक खाद का इस्तिमाल करते हैं क्योंकि उसमें पैसिसाइट्स नहीं होते और रैसाइनिक प्रदर्फ जो हैं उनको उनको यूज करने से बचते हैं लेकिन आज ये परसंगिक संग्या जो दी गई मुख्यमंत्री नायव सेनी की और से आज राहुल गांदी की और से जो लोकसभा के अंदर कहा गया जिस तरीके से तमाम बयान सामने आये और अब इस पर सियासत गर्म है उस पर नायव सेनी ने एक तगड़ा हमला बोला है राह रसाइनिक प्रोडक्ट है जिनको बनाने में या जिनको उगाने में जुभे रसाइनिक पदार्थों का यानि कि सीम की और से ये बात इसलिए कही गई कि लोग सभा के अंदर हिंदूओं को लेकर दिये गए बयान को लेकर राहुल गांदी को लेकर जो है वो भारती जनता पार्टी पूरी तरह से मोर्चा खोले हुई है आज नाइब सेनी की और से एक पत्रकार वारता की गई करना चाहते या घर पे लाना नहीं चाहते और लोगों को और गैनिक प्रड़क्ट्स पसंद होते हैं अब ऐसे में कहीं ना कहीं नाइब सेनी मुख्यमंतुरी हर्याना प्रदेश की और सिस्पश्टार पर ये कहा गया कि हिंदूओं को लेकर जो बयान दिया गया वो कड़ की निंदा के लाइक है और उसकी घोर निंदा भारती जंता पार्टी कहती ही करती है और ना के बल राहूल गांदी बलकि उससे पहले भी कॉंग्रेस के इतिहास को उठा कर देखा जाए तो कई ऐसे नेता हैं चाहे उसमें पीछ दंबरम की बात करें या सुशील कुमार की करें तमाम नाम उन्होंने गिनवाए जिसमें की हिंदूों को लेकर लगातार बयानबाजी जो है वो कॉंग्रेस पार्टी की और से की गई है मुख्यमंत्री का ये कहना था कि ये मानसिक्ता दर्शाता है कॉंग्रेस पार्टी की जो की सिख दिंगों पर कुछ नहीं कहती जो पश्चिम बंगाल में हुई घटनाओं पर एक शब नहीं बोलती 1984 के घटना करम पर कुछ नहीं कहती ऐसे में राहुल गांदी अगर कहना चाहते हैं बात करना चाहते हैं तो इन मुद्धों पर भी राहुल गांदी को बात जो है वो करनी चाहिए अब दरासल लोकसभा के अंदर जिस तरीके से राहुल गांदी की और से ये कहा गया कि हिंदू जो है जहाँ पर हिंदू आते हैं वहाँ पर हिंसा और नफरत और ये तमाम चीजे जो शब्दों का इस्तिमाल किया गया उसको लगातार बार बार अपनी पत्रकारवारता में सीएम नायब सेनी की और से जो है वो कोट करने का काम किया गया उनका ये कहना था कि लगातार हिंदूों को लेकर जो मानसिकता कॉंग्रेस पार्टी और खास तोर पर राहुल गांदी की है इस बयान के बाद पूरी तरह से सपष्ट हो जाता है कि कॉंग्रेस पार्टी किस राजनीती करती है यानि कि धर्म से को बांच कर जो है कही ना कही राजनीती करने का काम जो है वो किया जाता है वही उनकी और से सीधे तोर पर राहुल गांदी पर निशाना साधा गया कि राहुल गांदी वो व्यक्ति है जो कि टुकडे टुकडे गांग जब इस तरह का प जो है वो चुपती साधे रहती है अब ऐसे में इस मुद्दे पर भारती जनता पार्टी जो है वो तलक रुक अपलाए हुए है लगातार कॉंग्रेस की और से भी राहुल गांदी का बचाब किया जा रहा है कि राहुल गांदी का ये कहना था कि वह वहाँ पर मौझूद भा सदों को लेकर ये बात कह रहे थे लेकिन आप भारती जनता पार्टी इस मुद्दे को लेकर जो है वो सीधे सीधे जनता के बीच में है आज मुख्यमंत्री नायप सेनी के और से पत्रकार वारता करकर सपश्ट तोर पर ये कह दिया गया कि जब लोगों की और से बार-बार र शिक्षा देनी चाहिए शिष्टा चार सिखाना चाहिए और उनको उनका बहवार जो है बताना चाहिए क्योंकि पहले वो सिर्फ एक नेता के तौर पर कॉंग्रिस में बयान दिया करते थे जब उन्हें भारती जनता पार्टी सीरियसली नहीं लेती थी लेकिन अब राहु सबा के चुनाव अगामी है ऐसे मैं भारती जनता पार्टी को एक बैठे बिठाय बड़ा मुद्दा जो है वो कॉंग्रिस पार्टी की और से दे दिया गया है और लगाता भारती जनता पार्टी के नेताओं की और से कॉंग्रिस पार्टी को और खास्ता और पर राहुल ग गांदी को इस मुद्दे पर खेरने का काम जो है वो किया जा रहा है नायम सैनी के और से भारत जोड़ो यात्रा का भी एक संदर बताया गया उनका ये कहना था कि भारत जोड़ो यात्रा में एक नेता की और से यहां तक कह दिया गया था कि ये जो धरती है वो गंदी है इसलि में नहीं छोड़ेगी और लगातार नेताओं की और से अब प्रतिक्रिया जो है इस मुद्दे पर आती दिखाई देती रहेंगी वहीं कहीं न कहीं जिस तरीके से राहुल गांधी के काउंटर में कॉंग्रेस पार्टी लगातार जो है वो भारती जंता पार्टी को घेरने का नजर आएगी रसाइनिक प्रड़क्टों और और और्गैनिक प्रड़क्टों पर दिये गए इन बियानों पर आपकी कमेंट्स में राय क्या है कमेंट्स में जरूर बताईएगा और साथ ही साथ इंडियने उसके डिजिटल प्लाटफॉर्म्स को लाइक वा सब्स्राइब जरू करीश रर्म्रा